Hi beautiful people, I hope कि आप सब बहुत अच्छे हैं, बहुत खुश हैं अपनी लाइफ में और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे Germany के Tourist Visa के बारे में, Visitor Visa के बारे में एंड इनके Processing Time के बारे में, एंड ऑल्सो हम बात करेंगे वीज़ा के Appointment के बारे में, because आज के टाइम में हमारे भारत के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो Germany विज़िट करना चाहते हैं, कोई घूमने जाना चाहता है, कोई अपने रिश्तेदार से मिलने जाना चाहता है, किसी का बेटा बेटी वहाँ पर रहते हैं, किसी को बिजनेस पर्पज़ से जाना है। तो बहुत सारे सबके अपने अलग अलग गोल हैं, सबके अपने अपने पर्पज़ हैं, जिसकी वजह से हर कोई Germany जाना चाहता है। बट सबके दिमाग में आज के टाइम में यही सवाल उठता है कि अगर हम वीज़ा अप्लाई करेंगे तो कितना Processing Time लगेगा एंड साथ में हमें Appointment मिल भी पाएगी नहीं मिल पाएगी, उसमें कितना टाइम लगेगा। तो बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, लोग हमारी वीडियो देखते हैं, हमें अप्रोच करते हैं, हमसे पूछते हैं। बहुत सारे लोगों का वीज़ा फंस जाता है, किसी का रिजेक्ट हो जाता है, किसी को डिले होता है। तो बहुत सारे लोग हमें क्वेश्चन पूछते हैं, सर हमें क्या करना चाहिए, क्या Processing Time है, कितना और वेट करें। तो बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, हम सबको गाइड करते हैं। बट I thought कि आज इस पर एक प्रॉपर वीडियो बनानी चाहिए ताकि हमारे भारत के सभी लोगों को पूरी सही जानकारी मिल पाए एंड उसके बाद जब भी आप ये वीज़ा अप्लाई करो तो आपको पता रहे कि क्या एग्जैक्टली Processing Time चल रहा है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखना, तभी आपको समझ में आ जाएगा पूरी की पूरी स्टोरी। एंड हम भी Germany में रहते हैं, हमने भी, हम भी Germany के वीज़ा अप्लाई करते हैं, हम Germany के सारे वीज़ा दिला सकते हैं आपको। आपको Germany का Tourist Visa भी दिला सकते हैं, Visitor Visa भी दिला सकते हैं, बिजनेस वीज़ा भी दिला सकते हैं, आपको family visa, parents visa, spouse visa, work visa, job seeker visa and even student visa, सारे वीज़ा हम आपको दिला सकते हैं। तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं आपके कोई भी Germany के वीज़ा को पाने के लिए। एंड इसके साथ साथ आप हमारा ये इंस्टाग्राम का अकाउंट भी देख सकते हैं, Future Abroad 25। आप खुद देख सकते हैं, हम Germany में रहते हैं, हमने बहुत सारी पिक्चर्स पोस्ट किए हैं, वीडियोस पोस्ट किए हैं। तो उसको देखने के बाद आपको हमारे पास फेथ होगी, ट्रस्ट होगा कि हाँ ये वाकई में रहते हैं, तो अगर ये रहते हैं तो हमें भी वीज़ा दिला सकते हैं। तो इसलिए आप हमें फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम पर। एंड साथ में अगर आप पहली बार हमारे चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन बटन को प्रेस ज़रूर करना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमारी डेली वीडियोस देखकर अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। So now without wasting further time let's get started. So now अब मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ Germany में अगर आपको जाना है Visitor Visa पर, Tourist Visa पर, तो इस टाइम क्या Appointment का सिस्टम है, Processing Time है और क्या वीज़ा का Processing Time है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपॉइंटमेंट्स के बारे में। तो आज के टाइम में अगर आपको Germany जाना है तो Germany की Appointment अगर आपको बुक करनी है तो आप वीएफएस के थ्रू कर सकते हो। एंड आज के टाइम में अगर Appointment की बात करें तो अपॉइंटमेंट्स बहुत जल्दी जल्दी मिलने लग गई हैं। पहले बहुत टाइम लगा करता था बट अब ज़्यादा टाइम नहीं लगता Appointment मिलने के लिए।
तो अगर आप भारत में किसी भी स्टेट में रहते हो, बिकॉज भारत बहुत बड़ा है तो आप हर जगह कहीं पर भी रहते हो, तो जो वी एफ एस के हर मोस्टली जो मेन मेजर मेजर स्टेट्स हैं वहाँ पे इनके वी एफ एस के सेंटर हैं एंड इनका नंबर भी दिया होता है। तो अगर हम Appointment की बात करें तो आज के टाइम में दस पंद्रह दिन लग जाते हैं Appointment में। तो आप जहाँ पर भी लोकेशन है आपकी उसके हिसाब से थोड़ा देखना पड़ता है, बट आपको आज के टाइम में दस पंद्रह दिन में, एक महीने में Appointment मिल जाती है। एंड जैसा हम हमेशा बताते हैं कि अगर आपको कोई दिक्कत आती है Appointment मिलने में, आप कंफ्यूज हो कि किस लोकेशन से लेना है, कहाँ से मिलेगी, क्या करना है, कैसे अप्लाई करना है, कौन सी कैटेगरी चूज़ करनी है, अगर कंफ्यूजन होती है तो आप गलत कैटेगरी चूज़ मत करना, आप हमें भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, बिकॉज हम भी आपको Germany की, इस Visitor Visa की और बिजनेस वीज़ा की, Tourist Visa की, सब टाइप की आपकी Appointment आपको दिला सकते हैं। तो अगर आपको Appointment खुद लेनी है तो आप खुद से वी एफ एस की वेबसाइट पर जाकर खुद से बुक कर सकते हो, बट कोई डर लगता है, कन्फ्यूजन लगती है तो आप हमें भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ताकि हम भी आपको जल्दी से जल्दी वीज़ा की Appointment दिला सकते हैं, ताकि आपका डिले ना हो Appointment को लेकर। तो या इस पूरी अच्छी बात का आपको ध्यान रखना है। एंड अब बात करते हैं Germany के tourist visa and visitor visa के प्रोसेसिंग टाइम के बारे में, जिसको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, बिकॉज आज के टाइम में हमारे भारत के बहुत सारे लोग इन वीज़ा को अप्लाई करते हैं। बिकॉज जैसे मैंने बताया, किसी का कोई किसी को घूमने का मन है तो किसी का रिश्तेदार आता है, किसी का भाई, किसी का दोस्त, किसी का बेटा, किसी की बिजनेस मीटिंग है, तो सबके अपने अपने पर्पज़ हैं। तो आज के टाइम में सबसे पहले आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जब भी आप वीज़ा अप्लाई करते हो तो आपको बड़ा ध्यान से लगाना पड़ता है। लेकिन अगर मैं पूरा प्रोसेस की बात करूं जो जर्मन की एम्बेसी ने बताया है, तो आज के टाइम में जो उन्होंने टाइम रखा है, मिनिमम टाइम, मिनिमम है पंद्रह दिन का टाइम जो प्रोसेसिंग टाइम होता है। बट इसमें आपको हमेशा ध्यान रखना है, अगर आप अपनी फ़ाइल सबमिट करते हो, अगर आपकी फ़ाइल में कोई दिक्कत है, कोई कमी है, कोई चीज़ मिसिंग है, तो ये जो टाइम है ये टाइम आपका बढ़ जाएगा। ये एक महीना भी हो सकता है, डेढ़ महीना भी हो सकता है। ये क्यों हो सकता है? बिकॉज Germany सब जाना चाहते हैं तो रश होता है वहाँ पर। तो ऑब्वियसली आपको पता है कि उनके पास टीम तो ज़्यादा लोग तो होते नहीं है, कुछ ही लोग होते हैं जो सारी वीज़ा की एप्लीकेशन देखते हैं, तो इस वजह से आपका डिले भी हो सकता है। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर आपकी फ़ाइल सही है, अगर आपको सब कुछ सही किया आपने, तो देखो आपको पंद्रह दिन में रिजल्ट मिल जाएगा प्रोसेसिंग टाइम वीज़ा का, उससे पहले भी मिल जाएगा। बट अगर आपने कुछ गलती हुई है तो वो टाइम बढ़ भी सकता है और रिजेक्शन भी आपको बहुत जल्दी मिल सकता है। तो जब रिजेक्शन मिलता है तो उसमें वो पहले ही पता चल जाता है दो तीन दिन के अंदर, बिकॉज उनको समझ में आ जाता है कि आपने कुछ भी जो <laughs> फाइल लगाई है, झोल झाल कुछ भी किया है, उनकी नज़र में, आपकी नज़र में तो आपकी फ़ाइल अच्छी होगी, बट उनकी नज़र में लगता है झोल झाल आपने कुछ किया है जिसकी वजह से आपका वीज़ा फंस गया है। तो मैंने बहुत अच्छे तरीके से सारे एंगल से समझा दिया है आपको कि प्रोसेसिंग टाइम पंद्रह दिन का मिनिमम मान के चलना है, कम भी हो सकता है, बढ़ भी सकता है, तो इस हिसाब से आपको ध्यान रखना है। इसमें मैं ऐड करना चाहता हूँ कि हम बहुत एक्सपर्ट हैं, हम हमेशा बताते हैं, हम Germany में रहते हैं, तो अगर हमसे वीज़ा लगवाओगे आप तो हम आपको बहुत जल्दी वीज़ा लगा के दे देंगे। तो ये सब रियलिटी मैंने आपको बता दी है Processing Time की एंड Appointment की, तो इसका आपको ध्यान रखना है। सुनाओ, मैं उम्मीद करता हूँ कि मैंने जो भी आपको बातें बताई हैं अब आपको समझ में आ गई हैं, तो बहुत बहुत कह सकते हो कि आपको क्लैरिटी मिल चुकी है कि क्या Appointment का सिनेरियो चल रहा है एंड क्या Processing Time है। तो इन सब चीज़ों का आप ध्यान रखिए। और जैसा मैंने बताया पहले, अगर आपको कोई भी वीज़ा चाहिए, tourist visa, visitor visa, business visa, family visa, parents visa, child visa, spouse visa, work visa, job seeker visa, language visa, सारे वीज़ा हम अप्लाई करते हैं। आपको Appointment भी सबकी दिला सकते हैं because हमें बहुत एक्सपर्टीज़ है, हमारे वीज़ा आते रहते हैं, हम अप्लाई करते रहते हैं, तो हमें डेली का कह सकते हो हमारा काम है, तो हमें पता रहता है कि क्या इस टाइम चल रहा है। तो अगर आपको गारंटीड वीज़ा चाहिए तो आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए हमारे नंबर पर double eight double zero one five nine four zero three and हमारी टीम आपकी हेल्प करेगी। एंड इसके अलावा अगर आप आ, हमारे इंस्टाग्राम भी अकाउंट देख सकते हो, Future Abroad 25, आप खुद देख सकते हो हमने Germany की बहुत सारी पिक्चर्स वीडियो पोस्ट की है। तो अगर हम Germany में रहते हैं तो हम आपको भी Germany का वीज़ा लगा के दे सकते हैं। तो बस आप हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कीजिए एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करना, शेयर करना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी यूज़फुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने को मिलती रहें। So thank you so much, आपके कीमती टाइम का best of luck and please हमेशा अपना ध्यान रखिए।